तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? बढ़िया। तो दोस्तों अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन खरीदने जा रहे हैं और अगर आपको कोई ऐसा वर्क करना है जैसे कि आपको यूट्यूब चैनल वगैरह क्रिएट करना है, अगर आपको गेमिंग करना है, एडिटिंग करना है, इसके अलावा बहुत से ऐसे हार्ड वर्क हैं जो आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन से ही करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपके लिए कम से कम बीस हज़ार के लगभग मोबाइल तो लेना ही पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरह के मोबाइलों में क्या होता है, थोड़ा हार्ड प्रोसेसर अच्छा मिल जाता है, स्टोरेज वगैरह अच्छा मिल जाता है, रैम अच्छी मिल जाती है। तो अगर आपके लिए ऐसा वर्क करना है तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए आठ ऐसे एंड्रॉयड फ़ोन बताने वाला हूँ जो आप अपने इस टाइप के इस टाइप के कोई भी वर्क अपने एंड्रॉयड फ़ोन से तो कर सकते हैं, और साथ में ये मोबाइल जो आपके लिए बताने जा रहे हैं वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं और अच्छे खासे प्रोसेसर में है, रैम वगैरह स्टोरेज वगैरह आपके लिए देख कर ही आपके लिए पसंद आ जाएगा। और जो भी आपको ठीक लगे आप चाहें तो ऑनलाइन भी ले सकते हैं और आप चाहें तो मार्केट में ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो गाइज जो सबसे पहला मोबाइल है हमारा वो है Vivo Y fifty two S। इसकी जो प्राइस है उन्नीस से बीस हज़ार के समथिंग है और इसको अगर आप ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो ये, ये हो सकता है आपके लिए अलग-अलग वेबसाइट पे अलग-अलग थोड़ी बहुत रेंज कम ज़्यादा में आपके लिए मिले, मगर ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है जो आपके बजट में हो सकता है, जो कि लगभग बीस हज़ार के अंडर ही है। तो अगर दोस्तों इसकी स्पेसिफिकेशन देखी जाए तो इसके लिए आप काफ़ी पसंद करेंगे, जिसमें सिक्स जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी है, इसका फोर्टी एट मेगा पिक्सल कैमरा है और जो कि एंड्रॉयड वी टेन में है। इसका यूज़र रेटिंग अगर देखा जाए तो सेवेंटी फाइव है, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी दिए गए हैं, तो आप चाहें तो इन्हें भी देख सकते हैं। एडवांटेज तो आपके लिए आगे नीचे दिख ही जाएंगे, मगर डिसएडवांटेज जो है वो मेन होते हैं, तो वो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। जिसका वेट हो सकता है आपके लिए थोड़ा ज़्यादा लगे और इसमें मेमोरी कार्ड नॉट सपोर्टेड है। तो दोस्तों इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी अगर इंटरनल मेमोरी है तो एक्सटर्नल स्टोरेज की ज़रूरत ही क्या है। देखा जाए तो दोस्तों इसकी कोई खास डिसएडवांटेज है नहीं। अब इसकी जो मेन चीज़ें हैं, जो खास चीज़ें हैं, वो मैं यहाँ पर आपके लिए बताने वाला हूँ। जैसे कि जनरली में देखा जाए तो ये dual SIM nano card supported है और इसकी रिलीज डेट जो है सात दिसंबर यानी सात दिसंबर दो हज़ार बीस को रिलीज हो चुका है। स्क्रीन साइज भी इसका काफ़ी अच्छा है। इसका जो रैम है सिक्स जी बी है और इंटरनल स्टोरेज जो है एक सौ अट्ठाईस जी बी है, जो काफ़ी अच्छा है। इसमें एक्स्ट्रा, एक्सटर्नल जो एस डी कार्ड है उसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। नेक्स्ट आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है कनेक्टिविटी, जिसमें आपके लिए थ्री जी, फोर जी और फाइव जी कनेक्टिविटी इसमें ऑलरेडी है। अगर फ्यूचर में फाइव जी लॉन्च होता है तो आपके लिए ये मोबाइल ऑलरेडी सपोर्टेड रहेगा। तो यहाँ पर आप ये काफ़ी अच्छा है, जो कि आपके फ्यूचर में भी काफ़ी अच्छा मोबाइल रहेगा। अब यहाँ पर इसको जो कैमरा है वो है फोर्टी एट मेगा पिक्सल का, जो कि रियर कैमरा है। फ्रंट कैमरा है एट मेगापिक्सल और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग भी काफ़ी अच्छी है, जो कि फोर के में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इसका एंड्रॉयड वर्जन जो है वी टेन यानी एंड्रॉयड वर्जन टेन में है और फिलहाल तो एंड्रॉयड वर्जन इलेवन में भी आ चुके हैं, मगर फिलहाल टेन और इलेवन ये करंट वर्जन है, ये आप ले सकते हैं। नेक्स्ट इसका प्रोसेसर देखा जाए तो मीडियाटेक डिमेंसिटी सात सौ बीस two gigahertz octa core processor है और जो कि आपके लिए गेमिंग वगैरह के लिए काफ़ी अच्छा है। इसकी बैटरी भी पाँच हज़ार एम एच की है, जो काफ़ी अच्छी है।
अब जो नेक्स्ट मोबाइल है दोस्तों वो है Vivo I Q double O U three, बहुत ही खतरनाक नाम है। अब इसकी जो प्राइस है वो भी आपके अंडर ही है। इस, इस इतनी रेंज में यार आपको क्या चाहिए यार, साढ़े सोलह हज़ार में। यहाँ पर आप देख सकते हैं three G four G five G supported है, सिक्स जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी है और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। काफ़ी अच्छी है जो मिनी स्पेसिफिकेशन है। अब इसकी यूज़र रेटिंग देखी जाए तो वो फर्स्ट मोबाइल से थोड़ी ज़्यादा ही है, इसमें कुछ ना कुछ तो ज़्यादा होगा ही, इसलिए इसकी रेटिंग भी ज़्यादा है। इसकी डिसएडवांटेज भी आप चेक कर सकते हैं कि इसमें आपके हिसाब से क्या ठीक है क्या नहीं है। चौदह दिसंबर 2020 को ये लॉन्च हुआ। इसके सिक्स जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज है, फाइव जी सपोर्टेड तो है ही, और साथ में इसका फ्रंट सॉरी रेयर जो कैमरा है 48 मेगापिक्सल है और फ्रंट कैमरा जो है वो है 8 मेगापिक्सल। एंड्रॉयड वर्जन 10 है। इसका प्रोसेसर जो है वो है मीडियाटेक डिमेंसिटी 800 you, जो कि गेमिंग करने वालों के लिए काफ़ी अच्छा है। इसमें एक्सटर्नल स्टोरेज नहीं बढ़ाया जा सकता, ये बात ध्यान रखिए दोस्तों। अभी दोस्तों करंट में एंड्रॉयड वर्जन 11 भी चल रहे हैं, तो आप ये ना सोचिएगा कि ये ओल्ड हो चुके हैं, मगर दोस्तों अभी ये करंट में ही आने वाले मोबाइल हैं और अभी लेटेस्ट में एंड्रॉयड वर्जन 10 और एंड्रॉयड वर्जन 11 ही लेटेस्ट चल रहे हैं। इसकी बैटरी पाँच हज़ार एम एच, अठारह वाट फास्ट चार्जिंग के साथ है। अब नेक्स्ट मोबाइल है दोस्तों आपका Realme X7, ठीक है। इसका जो प्राइस है वो भी आपका लगभग बीस हज़ार के अंदर ही है और जो कि आप आसानी से ले सकते हैं। अगर आपके लिए कुछ ऐसा वर्क करना हो, एडिटिंग वगैरह है या गेमिंग वगैरह, तो आप आसानी से ले सकते हैं। इसकी मिनी स्पेसिफिकेशन तो आप देख ही सकते हैं। यहाँ पर इसकी यूज़र रेटिंग जो है वो भी इसके 77 ही है। डिसएडवांटेज में आप देख सकते हैं पहले के मोबाइल के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा, मगर ये इतना भी कोई ज़्यादा नहीं कि आप हाथों में ले ना पाओ। इसकी जनरली जो इसकी स्पेसिफिकेशन है वो है डुअल सिम सपोर्टेड है, जो कि नैनो सिम तो सपोर्टेड है ही। साथ में इसका रिलीज डेट है चार फरवरी, जो कि अभी कुछ दिनों पहले ही रिलीज हुआ है। और इसका डिस्प्ले साइज भी आप देख सकते हैं 6.43 इंचेस में है। इसकी रैम देखी जाए तो सिक्स जी बी रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज है, जो कि फाइव जी सपोर्टेड है, जो कि फ्यूचर में अगर फाइव जी लॉन्च होता है तो आपके लिए काफ़ी अच्छा मोबाइल है ये। और रियर कैमरा इसका sixty four megapixel, front camera है इसका 16 मेगापिक्सल। इसका ऑर्डर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है वी टेन, जो कि आप करंट में चल रहा है, आप इसे ले सकते हैं। बैटरी देखा जाए तो चार हज़ार तीन सौ दस एम एच की बैटरी, जो कि पचास watt super dart max charging supported है। अब नेक्स्ट मोबाइल जो है दोस्तों वो है Realme Q two Pro। इसकी भी रेंज लगभग बीस हज़ार के लगभग ही है। देखिए आठ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, उन्नीस लगभग है, उन्नीस हज़ार के लगभग है। इसकी यूज़र रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है, जो कि 80 यूज़र रेटिंग है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है और दूसरे मोबाइलों के भी अब जो हमने देखे हैं उनसे तो काफ़ी अच्छा ही है। अब इसमें ज़्यादा क्या है ये हम देखते हैं। जनरली में नैनो कार्ड सपोर्टेड वगैरह सिम वगैरह तो ये तो है ही, और साथ में इसका देखा जाए तो रैम है एट जी बी और एक सौ अट्ठाईस G B internal storage. Eight G B काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों आज के टाइम में, फाइव जी सपोर्टेड भी है और साथ में इसका क्या फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह ये तो शायद सभी में आप चेक करके एक बार देखिए, फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह है, फेस अनलॉक वगैरह है इसमें।
और साथ में इसका जो रियर कैमरा है वो है 48 मेगापिक्सल, फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल, एंड्रॉयड वर्जन वही 10 है और इसका मीडियाटेक डिमेंसिटी 800U का प्रोसेसर है, जो कि बाकी मोबाइल के भी जो हमने देखे उनसे तो ठीक है। और इसका बैटरी थोड़ा सा कम ज़रूर है, मगर 65 वाट फास्ट चार्जिंग इसमें सपोर्टेड है। अब नेक्स्ट मोबाइल है दोस्तों हमारा Motorola Moto G five G, funny नाम है दोस्तों। इसकी प्राइस है दोस्तों 20 से इक्कीस हज़ार के लगभग। इसको अलग-अलग वेबसाइट पर हो सकता है थोड़ी बहुत रेंज इसकी जो है प्राइस इसकी थोड़ी बहुत अलग-अलग देखने को मिले। इसकी मिनी स्पेसिफिकेशन में आप देख सकते हैं three G, two G, four G इसकी यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड्रॉइड वर्जन 10 भी है और अलग-अलग वेबसाइट भी यहाँ पर मेंशन है। इसका यूजर रेटिंग भी काफ़ी अच्छा है, जो कि बाकी मोबाइलों से ज़्यादा है, 82। इसमें रेटिंग के हिसाब से देखा जाए तो क्या एक्स्ट्रा ये अभी हम यहाँ पर देखते हैं। इसमें वेट जरूर थोड़ा सा ज़्यादा है, 210 ग्राम लगभग है। रैम है इसकी सिक्स जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी है और इसमें वन जी बी तक का स्पेस बढ़ाया जा सकता है। इसमें आप देख सकते हैं एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड सपोर्टेड है, इसमें 5G supported भी है। और साथ में आप यहाँ पर इसका कैमरा देख सकते हैं जो कि 48 मेगापिक्सल है रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल। एंड्रॉइड वर्जन 10 है। प्रोसेसर है इसका क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G और इसके बैटरी में है 5000। अब नेक्स्ट मोबाइल है दोस्तों Xiaomi Redmi Note 9 Pro 5G, बड़ा ही लंबा नाम है यार। इसकी भी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूर है, मगर इसमें आपके लिए काफ़ी कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है जो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इसमें देखते हैं मिनी स्पेसिफिकेशन, ये भी 5G है ही, सिक्स जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी है और यूज़र रेटिंग देखी जाए तो ये भी काफ़ी अच्छी है, 82, ये भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। नैनो सिम कार्ड सपोर्टेड है ही और डुअल सिम सपोर्टेड है और वजन भी थोड़ा सा ज़्यादा है, 215 ग्राम है, मगर आप उठा सकते हैं इसे, ठीक है। सिक्स जी बी इंटरनल रैम है, सॉरी रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी है। और इसमें काफ़ी सारे सेंसर्स हैं, आप देख सकते हैं, आप बहुत सारे सेंसर हैं। और रियर कैमरा है इसका 108 मेगापिक्सल, जो कि 82 रेटिंग के हिसाब से ही तो भैया ये रेटिंग ऐसी थोड़ी बड़ी है। फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल और प्रोसेसर है Qualcomm Snapdragon 750G, battery image है 4820 और फास्ट चार्जिंग 33 वाट के साथ। अब नेक्स्ट मोबाइल है दोस्तों Xiaomi Redmi Note 10 Pro 5G। इसकी भी जो प्राइस है लगभग बीस हज़ार से कम है। Dual SIM supported 5G mobile है, यूजर रेटिंग है 80 जो कि काफ़ी अच्छी है। और इस रेटिंग के हिसाब से देखें तो क्या है इसमें अच्छा, ये कुछ एक्स्ट्रा होता है तभी इतनी रेटिंग ज़्यादा मिलती है, कुछ कम भी हो सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं सिक्स जी बी रैम है मगर चौंसठ जी बी इंटरनल मेमोरी है और इसमें कार्ड स्लॉट भी है, ठीक है। फाइव जी सपोर्टेड तो है ही और 108 मेगापिक्सल कैमरा है जो कि वीडियो शूटिंग के लिए काफ़ी अच्छा है। और फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल। एंड्रॉयड वी इलेवन ये है इसकी मेन जो कि यूज़र रेटिंग को बढ़ाता है, जो कि 11 वर्जन यानी एंड्रॉयड 11 वर्जन है, इसलिए इसकी रेटिंग थोड़ी ज़्यादा है। बैटरी इमेज भी काफ़ी अच्छी है जो आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट मोबाइल है दोस्तों Realme X seven eight G B RAM और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी के साथ में। देखते रहिए आखिरी मोबाइल, हो सकता है कुछ कम कुछ ज़्यादा भी लग सकता है। सबसे ज़्यादा तो रेट है इसकी ज़्यादा इक्कीस हज़ार लगभग बाईस हज़ार के लगभग है। अलग वेबसाइटों पर हो सकता है अगर आपके लिए अलग अलग इसकी रेट मिले। आ, इसकी यूज़र रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है, डुअल सिम सपोर्ट तो सभी हैं और 5G मोबाइल भी जितने भी मोबाइल बताएं सभी 5G supported हैं। और इसमें नया क्या है, एट जी बी रैम है इसमें, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी है, कार्ड स्लॉट नो यानी कार्ड सपोर्टेड नहीं है इसमें, एक्सटर्नल कार्ड नहीं लगा सकते, 5G supported तो है ही। और साथ में इसमें काफ़ी सारे सेंसर्स हैं और फेस अनलॉक वगैरह ये तो शायद सभी में ही है। और इसका front cam sorry back camera है, जैसे कि रियर कैमरा है 64 मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरा इसका 16 मेगापिक्सल, एंड्रॉयड वर्जन 10 ही है। और देखा जाए तो ठीक ठाक है मोबाइल, 50 watt super dart max charging के साथ, बैटरी थोड़ी सी कम है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपके लिए इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो एक सही मोबाइल चुनने में, तो दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके लिए कौन सा मोबाइल अच्छा लगा। और इस वीडियो से अगर कोई हेल्प मिली हो या अगर आपका कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, बाय।